ओके, सो वेलकम ओल तो टुड़ेस् क्लास, टुड़ेस् क्लास इस अबाउट, लेट से एक एक नया सेशन हम लेंगे, एक नया वीडियो, एक नया बढ़िया वीडियो के साथ मैं आया हूँ, मैं नेम इस एजिंके सरुण के, and लेट से, I am Chemistry, Physics, Biology, Maths and Social Science Educator, मैं ये इतने सारे subjects पढ़ा देता हूँ, प्लस, anacademy के उपर, हर एक exam के लिए, जितनी भी exams है, majority of the exams के लिए, preparatory हमारे पास courses हैं, आप preparation करवा सकते हैं, भली वो NEET हो, JE हो, 6-10 तक हो, 11-12 हो, let's say, MPAC हो, UPSC हो, it doesn't matter, हमारे पास almost हर एक चीज़ के लिए courses हैं, for your exam preparation, जल से जल anacademy को join करें, ताकि आपका जो preparation है, वो proper तरीके से हो सके, right, so do join anacademy, आप application डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे website पे से भी join कर सकते हैं, for the various courses, जो भी आप exam दे रहें उसके लिए, so let's start with our session, आज का, शुरू करने के पहले, विडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब, बेल आइकन ज़रू दबाना है, विडियो लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है, और बेल आइकन ज़रू दबाना है, चलिए, session शुरू करता है, तुमको क्या लगता है, कि जैसे कि वो जो star है, वो क्या कर रहा है, twinkle कर रहा है actually star twinkle कर रहा है क्या नई, कौन twinkle कर रहा है फिर आपका जो light आ रहा है atmosphere में वो twinkle कर रहा है another question, आगर यही star को earth के बाहर का कोई astronaut देख रहा है जैसे कि मान लो यहाँ पर एक कोई हमारा ship है यहाँ पर एक ship ले लो बाहर, earth के बाहर यह हमारा suppose a spaceship है ठीके यह हमारा spaceship है, और इसके अंदर यह तुम हो दूसरे, suppose यह तुम हो यह तुमारा भाई यह suppose this is your brother or sister, whatever अब उसको यह twinkle करेगा क्या? obviously नहीं, क्यों? क्योंकि बीच में कोई atmosphere ही नहीं है, यहाँ से प्रकाश इसके पास कैसा जाएगा सीधा? no twinkling, क्यों? बीच में atmosphere नहीं है मतलब तुम क्या बोलोगे? twinkle twinkle कर रहा है, वो star क्या कर रहा है? twinkle कर रहा है और तुम्हारा भाई क्या बोलेगा? वो बिल्कुल twinkle नहीं कर रहा है no twinkling, because बीच में atmosphere नहीं है very simple तो एक बार revise करा के देता हूँ ठीक से सुनना atmosphere की reflection आपको unique पता चल गया होगा कि atmosphere ने बहुत सारे layers है continuous movement चलते रहता है तो reflection चालू रहता है continuously another part, यहाँ पर आप खड़े हो आपके सामने atmosphere है उसके बहुत सारे layers है और यह आपका star है अब यहाँ से जब यह आता है क्या बोलते है एक ray आती है ऐसे तो वो bend होती है और आप तक पहुंचती है तो जब आपकी आँखे उसको extend करती है तो आपके आँखों को लगता है कि भई यहाँ पर star है वो false position और वो twinkling effect किसकी वज़े से आता है atmosphere की वज़े से यहाँ पर उसको continuous disturbance है न तो एक्जाम में आपको न एक statement लिखना बढ़ेगा why this twinkling happens so the twinkling happens because of the atmosphere and the particles which are continuously moving inside the atmosphere आपको दो reason लिखने है क्यों होता है वो कि atmosphere is composed of multiple layers atmosphere के पास क्या है multiple layers है और हर एक layer में continuous movement चल रहा है continuous movement चल रहा है चीज़ का of तुम्हारा यह particles and because of that आपने कुछ विंग्लिंग इंफेक्ट मिलता है और चलिए यहां तक पूछ लेता है समझ में आया क्या चलिए so एक next point देखते है atmosphere में हमने न एक बात नहीं की थी और वो है कि अगर atmosphere के पास बहुत सारे layers है suppose यह पहला layer यह दूसरा layer तीसरा layer चौथा layer and it goes on right अब नीचे तुम हो नीचे क्या हो तुम हो यह earth का बहार का part है that is space question यह है कि प्रकाश बहार से आ रहा है right मतलब like sun से तुम्हारी तरफ आ रहा है ऐसे तो हमको यह जानना है कि refractive index कों से layer का जादा है नीचे वाले का की उपर वाले का that we want to know तो देखो तुम बताओ atmosphere का जो particles है basically यहाँ पर वो बोड़ रहे है refractive index increases is it true उपर already space के अंदर हमारा atmosphere नहीं होगा लेकिन जैसे जैसे नीचे आ रहे है refractive index भी बढ़ेगा मतलब highest refractive index कहाँ पर होगा यहाँ पर और lowest refractive index कहाँ पर होगा यहाँ particle कम particle ज्यादा very simple particle less particle more तो kindly please correlate this with this particular diagram के दर जो पार्ट रिखा हुआ है refractive index increases as it goes from top to bottom reason being क्योंके नीचे atmosphere जादा रहता है उपर के comparison में यह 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 तो पता है हमको atmospheric refraction की वैसे होता है तो starlight on entering the earth's atmosphere undergoes refraction continuously before it reaches the earth कुछ काम करने है refractive index change करता है bending होती है apparent position star slightly above हाँ पता है वो further this apparent position of the star is not stationary but इस कॉंडरलाइन करो यार यह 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 वो आपको mcq में पूछ सकते हैं वो जो apparent position है वो कहां दिखती है मतलब मान लो star यहां पर है तो apparent size okay हाँ यह point हमने discuss नहीं किया था कुंसा स्टार का वो star भी stationary नहीं है ना that is adding to that twinkling effect मतलब दो रीजन आप बता सकते हो पहला रीजन क्या atmospheric refraction second thing moving earth and moving sun so these sorry moving star and moving earth sunny bold wrong moving star and moving earth so these are the two points again which you can add to your refraction since the stars are very distant the approximate point sized source of light as the path of the rays अच्छा चलो इसको बात कर लेका है now before we get into the next point मुझे एक चीज बताओ क्या sun star है is sun a star simple question yes okay क्या वो twinkle करता है बन चलो बन चलो obviously not no twinkling effect okay क्या तुम्हारे पास planet है पास में अर्थ के बहुत सारे रेट क्या वो चमकते है उनके भी पास प्रकाश होता है नो yes they do also have light जैसे moon है वैसे reflect करते है तो क्या वो twinkle करते है वो भी twinkle नहीं करते है उनके पास भी प्रकाश है obviously सूरज के इतना नहीं है जितना हम लोग बोल रहे है लेकिन yes they do have their light because they reflect जैसे moon reflect करता है अपना रात को चमकता है वैसे ही planets भी चमकते है लेकिन उसमें एक point है क्या वो twinkle नहीं करते है हमको खाले इतना जानना है या फिर planet को ले लो ये और ये रहे तुम और ये atmosphere तुम्हारे सामने उनके नाम लिख देता हूँ ये कोन है distant star बहुत दूर का star है distant star और ये क्या है सूरज बोल लो या फिर planet बोल लो जो तुमको बोलना है planet या फिर सूरज sun अब देखो problem क्या है कि जो distant star से जो ray of light आती है वो इतना दूर है इतना दूर है इतना दूर है कि उससे जो light आती है वो एक single line आती है मतलब ये point के जैसा दिखता है मतलब वो कैसा है suppose मान लो एक simple example देता हूँ जैसे कि तुम्हारे सामने एक बहुत बड़ा focus light है ये वाला ऐसा एक बहुत बड़ा focus light है तुमारे घर के अंदर और ये ही focus light मैं कुछ तीन किलोमेटर चार किलोमेटर दूर लेकर गया और उसको वहाँ से चलाया तो तुमको ये ऐसा नहीं दिखेगा कैसा दिखेगा सिर्फ एक point दिखेगा जिस्ट एक single point दिखेगा अगर मैं उसको बहुत दूर लेके गया तो यही हो रहा है हमारे star और मतलब जो sun है वो और दूर लेके गया और pass वाला तो ये जो दूर वाला है ये star नहीं दिख रहा है क्या है वो? It's just a point एक point के जैसा दिख रहा है six single point है तो उसमें से ray कितनी निकलेंगी? सिर्फ एक ही निकलेंगी तो एक ray का reflection हो सकता है twinkling हो सकता है फिर आपकी star का अब जो planet और sun है इसका problem क्या है? इसमें से बहुत सारे rays निकल रहा है क्या हो रहा है? बहुत सारे क्या हो रहा है? rays निकल रहे क्यों? क्योंकि वो point source नहीं है न? dot थोड़ी है वो इत्ता बड़ा सूरज है वो इत्ता बड़ा planet है तुमारे सामने suppose Earth के Venus है then Jupiter है तो ये planets इतने बड़े size के हैं क्योंकि उसमें से बहुत सारा प्रकाश निकल रहा है एक single line नहीं निकल रही जैसे इसमें था dot की जैसे दूर ले कर गए तो इसमें पूरे प्रकाश आ रहा है तो ये क्या करते हैं? एक दूसरे को cancel out कर देते एक दूसरे को क्या करते है? तो क्या हो जाता है, they just cancel out the effect point source के यसा काम नहीं करते, फिर refraction कैसे होगा, तो तुम्हारे को जैसे कि वैसा प्रकाश आता है, जैसे कि तुम बाहर जाओ भी सूरज twinkle करता है क्या, नहीं, क्यों, बिकाज उसमें बहुत सारे rays of light निकल रही है, और एक दूसरे को cancel कर रही है, बिकाज उसमें से बहुत सारे rays of light निकल रही है, और एक दूसरे को cancel कर रही है, उसका जो effect है तो because of that, हमारे को जो यह मिलता है, क्या बोल सकता है जो इसमें से rays है, वो twinkling नहीं होगी सन का फिर, planets का भी same condition, मतलब in short हम लोग conditions बना सकते हैं कि कौन चमकेगा फिर, कौन फिंकल करेगा, can we have some conditions for this? बोलो, पहला condition whatever the object you are talking about it should be distant, the object should be very distant जिसकी भी बारे में बात करें कोई second condition है apart from being distant, yes मतलब it should be, let's say light source होना चाहिए उसकी उपर light source light खुद का होना चाहिए उसका मतलब जैसे कि कोई पत्थर सपोज ले लो तुम, दूर कोई पत्थर है उसका थोड़ी देखेगा main condition is, it should be distant and it should act as point source and light should be enough light कैसा चाहिए, enough चाहिए एक table बनाते हैं, ठीक है, with this discussion, थोड़ा से एक table बनाते हैं हम लो, तुम बताओ distant star लो distant star, मतलब दूर का star दूसरा लेते हैं, close star मतलब एकदम अपने अर्थ के पास वाले कोई तो भी star third sun को लेते हैं fourth, दूर का planet लेते हैं, distant planet और एक पास का planet लेते हैं, near planet we just want to know, इसमें से कौन-कौन ट्विंक्लिंग करेगा distant star करेगा क्या लगता है, distant star वो तो अपने बुक में हैं न, दूर के star तो करता ही है दूर के star कर लेंगे, agreed what about close star, जो अपने एकदम past में हैं, अगर अर्थ के एकदम past में होता, तो कर लेते हैं अर्थ के पास वाला करेगा क्या नहीं, अर्थ के पास वाला star क्यों करेगा, क्योंकि उसके पास multiple उससे light आ रहे हैं, point source के इसा काम नहीं करता हो obviously not, sun sun करेगा जल्दी जल्दी, comment section में जल्दी से लिखो भई, so that we can clear the subject बहुत simple topic है no, distant planet दूर का planet दूर का planet करो या न करो matter नहीं करता है दूर के planet का प्रकाश ही अपने तक नहीं पहुँचेगा वो जाने दो matter ही नहीं करता है, क्योंकि दूर का planet है नो, खुद का light का है उसके पास अब ये दूर का star का प्रकाश तुमारे तरफ क्यों पहुचता है, क्योंकि उसकी खुद का प्रकाश है वो, खुद का light है अपने तक पहुचता, distant planet एक तो उसका खुद का light नहीं है और उपर से दूर से चमक रहा है, कहां अपने तक लाइट ही नहीं पहुचेगी उसकी और वट अब नियर प्लानेट, नियर प्लानेट का भी इशू वही है, एक पॉइंट के जैसा काम नहीं कर सकता हूँ तो खाली डिस्टेंट स्टार मतलब लाइट देता है तो इंकलिंग खाली एक ही इसमें होती है तो विद्धाट इंफर्मेशन लेट उस हाव सम्डाउट सेशन अके चलिए तो लेट उस टॉक अबूट संथिंग नौ अट्मोस्फेरिक क्या देखेंगे अभी सबसे पहला एक रिवाइस कर लेते हमने अभी तक क्या देखा हमने अट्मोस्फेरिक रिफ्रेक्शन देखा उसका एक्जामपल देखा एप्लिकेशन जिसको हम लोग बोलते हैं त्विंकलिंग इफेक्ट अब त्विंकलिंग इफेक्ट के अलावा अभी और एक एक इफेक्ट है कि जो उनको पढ़ना है और उसका नाम क्या है कश समझ के लेते हैं वह अर्ली संसेट इसका मतलब मतलब संराइस होने के पहले दिखना शुरू करता है और संसेट होने के बाद भी दिखता है मतलब उगने के पहले दिखता है और डूबने के बाद भी दिखता है ऐसा बोल रहे हूँ तो लेट उस ट्राइट क्या मीनिंग है इसका तो देखो यह अर्थ है यह तुम हो यह तुम्हारी नजर है नजर को क्या बोलते मतलब लाइक दा लाइन अव विजिन इसको क्या बोलता है horizon बोलता है तो horizon is basically the line of sight जहां पर तुमको दिखता है मतलब इसके नीचे का तुमको नहीं देखेगा यह शितिज है मतलब इसके नीचे का तुमको पार्ट नहीं दिखता है तुम्हारे आखों को तो यह तुम्हारी आखों से line निकल रही है इसके उपर आया तो ही कुछ दिख यह वाई अब टेक्निकली सूरज तुमको दिखना नहीं चाहिए तेक्निकली तुमको सूरज क्या आखोंना चाहिए दिखना नहीं चाहिए फिर दिखता क्यों है इतना जल्दी तो वो होता है atmosphere की वज़ज़ से अब वो कैसे इसमें से ray of light निकलती है किसमें से तुमारे लेकिन बीच में किसको टकराती है वो atmosphere को टकराती है और atmosphere उसी प्रकाश को क्या करता है यहाँ पर bend कर देता है reflect कर देता है और reflect करने के बाद आपके आखों में चला जाता है शुरू मतलब इन short अगर atmosphere नहोता तो प्रकाश कैसे जाता सीधा जाता light तुमको दिखता ही नहीं लेकिन ये तुमको दिखना शुरू हो गया horizon के पहले भी तुमको दिखना शुरू हो गया क्यूं क्यूंकि atmosphere तुमको दिखा रहा है तो ऐसे लगता है जब तुमारी आखें इसको connect करती है जब आखें तुमारी connect करती है तो ऐसे लगता है कि सूरज यहाँ पर है टेक्निकल सूरज नीचे है लेकिन वो क्या हो रहा है atmosphere तुमको दिखा रहा है कि वो सूरज आपको horizon के उपर और जब आपकी आखे उसको connect करती है तो आपको ऐसे लगता है कि सूरज यहां पर है यह false position है this is apparent position और यह true position उसकी actual तो यह सुबह का हो गया यह sunrise का हो गया sunset कभी वही नाटक है sunset का भी क्या है वही नाटक है कैसे देखो यह तुम यह तुमर horizon सूरज उपर से आ रहा है सूरज उपर से नीचे आ रहा है अब problem क्या है जब वो नीचे जाएगा नीचे जाएगा अब भी तो फिलहाल तो तुमको दिखी रहा है कोई issue नहीं है लेकिन जब वो उपर से दूबने के बाद भी दूबने के बाद भी तुम्हारे सामने एक atmosphere का layer है correct तो दूबने के बाद भी जब इसके रे ऐसे निकलती है सीधा तो क्या होगी टकराएगी और तुम्हारे आखों में फिर से जाएगी bending मतलब वो डूब चुका है फिर भी तुमको दिख रहा है यह ऐसा कितनी देर होता है दो मिनट अब तुम बताओ सुबह के दो मिनट शाम के दो मिनट टोटल कितना मिनट तुमको एक्स्ट्रा सूरज दिखता है एक्स्ट्रा सूरज दो मिनट अंडो मिनट टोटल चार मिनट सुबह का दो शाम का दो चार मिनट कंप्लीट तुमको एक्स्ट्रा दिखता है सूरज and that is due to what atmospheric refraction atmospheric refraction की वाज़ेसा है तो लेट मी आस्क अबाउट दस पर कैसा उस पैरग्राफ को भी गया है इग्नोर यह वाला एडवांस संड्राइज दिलेट संसेट वाला ओके इसको अंडलाइन कर लो दो मिनिट और दोल मिनिट इसको यहां पर एरो करके लिखना टोटल फोर मिनिट्स सम्टाइम्स यह भी क्वेशन आ सकता है तुमको mcq में टोटल कितना मिनिट एक्स्ट्रा दिखता है सूरज तुमको इसको एक अंडलाइन कर लो अभी तुमको मैंने संड्राइज और संसेट के बारें बताया ना तो एक्जाम में क्वेशन क्या आता है कि सूरज ठोड़ा फ्लैट हो जाता है ना संड्राइज संसेट के वग एकदम पतला दिखता है हां तो वह क्यों दिखता है वो भी इसी क वाज़े से सेम सेम रिजण और इकिन पैसा है ना उसका सेप्रेट टॉपिक नहीं कि वज़े से बच्चों को पता नहीं चलता है कि उसका आंसर क्या है कि इसको अंडलाइन करो स्टार करो ये उसी के बारें बात कर रहे मुण संसें डिसक है वह फ्लैट दिखती है तो वह आपने कर लिया होगा very important from from the point of view of your exam we can go with scattering scattering के बात करते हैं अच्छा एक simple question तुम्हारे लिए अगर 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 यहां से एक नदी जा रही है ठीक हे नदी जा रही है और यहां पर एक ऐसा बहुत बड़ा पत्थर है सपोस्थ चलिए तो आपके पास लेट से कुछ प्षण सभी सॉल करेंगे हम लोग ठीक है आपके पास कुछ और विश्ली भी समय दिया जाएगा तू आपको अगर नहीं आता है तो देन एव इंड शोलव ठीक है चलिए तो अ परसन के नौट सी डिस्टिंट्ली अपिट्सके beyond 2 meter this defect can be corrected by using a lens of power okay तो कुन सा lens इस्तमाल करेंगे ये particular situation में if a person cannot see the distinct objects के beyond 2 meter 2 meter के आगे का देख नहीं पा रहा है ठीक है person तो question ये है कि फिर वो let's say how he can deal with it what kind of lens should he use तो मैं मेरा समय इसमें ये कर लेता हूं suppose clock में आपको क्या करना है सिर्फ एक मिन्ट होगा आपको एक मिनिट के अंदर आंसर करना है fine शेल ये शुरू कर सकते हैं फिर can we start बुलिया okay so let us start in that sense एक मिन्ट होगा आपके पास एक मिनिट के अंदर आंसर करना है ठीक है आपका एक मिन्ट शुरू हो चुका है जल्दी आंसर कीजिए इस question का try कीजिए अगर नहीं आता है तो I will explain obviously आपका एक मिन्ट जल्दी खतम हो रहा है फास टांसर कीजिए आपका एक मिन्ट जल्दी खतम हो रहा है आपका समय खतम हो चुका है देखो यह पर्सन का प्रॉब्म क्या है कि उसका जो यह है क्या बुलता है लेंस है उसका सो आपको खाले लेंस फाइंडाट करना है अब उन्होंने जो बुला है वो ऑब्जेक्ट दो मिटर के आगे करने देख पा रहा है वो मतलब उसको कई से condition the the condition he is suffering from is myopia दो मिटर के आगे करने दिख रहा है मतलब condition कैसे होगी myopia मतलब उसको past का तो दिख रहा है दूर का ने दिख रहा है ठीक है that's the issue so ठीक है ना that can be done let's say this problem can be solved very simple आपको क्या करना है इसका फिर यह अगर myopia है तो lens को इस्तिमाल करेंगे obviously we have to use concave concave lens का इस्तिमाल करना पड़ेगा अब concave lens का focal length कैसा रहता है negative मतलब इसमें से सिर्फ negative options काम करेंगे either this और either this यह तो काम नहीं करेगा क्योंकि अपने को concave lens चाहिए correct now for that purpose हम लोग उसको इस पर से अभी focal length कितना है तुमारा two so one by two is how much 0.5 okay so the answer is 0.5 d yes so that would be 0.5 d लेकिन main question it should be plus or minus obviously require concave to answer कैसा होना चाहिए minus so that should be minus 0.5 d यह minus में लेना पड़ेगा तब ही जाके minus में आएगा सही है okay so the answer should obviously be minus 0.5 d चले next question कर लेते हैं आपकी पास एक minute है एक minute के अंदर इस question का answer कर देना है just have to answer in let's say within one minute एक मिनिट के अंदर आंसर करना आपका समय खतम हो रहा है जल्दी से आंसर करना एक मिनिट के अंदर आपका समय खतम हो चुक है अपने जो बुक में लिखा है वो नहीं देख पा रहा है मतलब पास का नहीं देख पा रहा है लेकिन दूर का दिख रहा है तो इसमें से को सा स्टेटमेंट करेक्ट है पहला statement is the near point of his eyes has receded away the near point of his eyes has come closer to him the far point of his eyes has come closer to him the far point of his eyes has receded away देखो उसको कहां का नहीं दिख रहा है पास का नहीं दिख रहा है तो far point में issue तो है ही नहीं उसके फार पॉइंट में उसके इशू है ही नहीं because उसको कहां का दिख रहा है सब पास का दिख रहा है तो पास वाले में इशू है अब रिसीड़ेड़ आवे मतलब दूर चला गया या फिर प्लोज आ गया अब देखो क्लोज आना तो अच्छी बात है मतलब तुमको एकदम कम डि 25 cm राइट तो अब इसका आंसर बताना है आपको ठीक है तो आपके पास कुछ फिगर्स है अप्रिजम ABC's basis placed at different orientation a narrow beam of white light is passed in which of the falling cases after dispersion the third color from the top corresponds to the color of the sky तो इसमें से बताना है कौन सा case में मतलब यह आपका first case है यह आपका second case है और यह आपका third case है आपको यह बताना है कि इसमें से कौन से condition में उपर से जो भी color मिलेगा dispersion के बाद वो उपर से तीसरा color नीला होगा तो चलिए समय शुरू कर रहे हैं ठीक से बताएं आपका समय तो शुरू हो चुका है तो क्रिपया कर जल्दी से आंसर दें कर दो कर दू Companू कर पर सान कर दोैका है तो झाल च खाल कर दो क्र दो kno on आपके आपका समय खतम हो चुका है इसमें से कौन सांसर होगा देखो उपर से का तीसरा कलर कौन सा चाहिए बोल रहे हैं अब जन्रल यह कैसा आता है उपर से नीचे तक कलर कैसा प्रिजम में तो विप जौर के फॉर्म में आता है जो उपर से नीचे तक आता है तो विप जौर के फॉर्म में आता है अब रॉब्लम यह है कि तीसरा कलर मतलब यलो आता है अगर उपर से हम लोग देख रहें फर्स सेकंड थर्ड हमको थर्ड कलर कौन सा चाहिए ब्लू चाहिए तो यह रहा हमारा थर्ड अब प्रॉब्लम यह है यह दूसरे तरफ से उल्टा मतलब तीसरा नमबर आता है इसका ब्लू ओके सो वी नीड अ सच अ फिगर कि जिसके अंदर हमारा क्या हो उल्टा है मतलब यूनो दो पॉइंटर शुट भी लिट से उल्टा अब इसके लिए सब्सक्राइब हम लोग एकर सकते हैं सब्सक्राइब स्दॉआ कर सकते अंदिसरा 2 वी सब्सक्राइब उल्टाइब में चाहिए है रही शे नहीं तो यहांपर कंडिशन देखे लो ये और डो अगर आफित्सक्राइब बीलिए भार्टम पे तो इम chicken ऴॉषी होसम एंटसब लखेगा करेक्ट मतलब लाइक इन दे केस ओफ यह आपका जो पहले सेकेंड फिगर यह वाला इस वाला जो फिगर आपका तो वह वाला काम करेगा करेक्ट ऑपर के नंबर नहीं आप्शन के साब से नीचे टू है लिखा हुआ तो यह फिगर में होगा क्यों कि यहां पर उल् हमको वह इसे भी तीसरा नंबर किसका चाहिए था ब्लू का तो हमको वही मिला है करेक्ट तो यह रहेगा ऑप्शन फिर तो टू इस दी आंसर भी चलिए नेक्स्ट क्वेशन पर जाता है अट नून दा सण अपीर्स वाइट आज तो नून को सं यह क्यों दिखता है भाइट क्यों दिखता है लाइट इस लीस्ट स्कार्ट ऑल दे कलर्स अवे ब्लू कलर is scattered the most red color is scattered the most तो आपके पास एक मिटे एक मिटे के अंदर आंसर करना है ठीक है चलिए आपका समय शुरू हो चुका है जल्दी बताएं कि आपका एक मिटे खतम हो रहा है जल्दी इस आंसर कीजिए कि आपका समय खतम हो चुका है लटे सी दांसर फो दिस्क्वेस्टिन रमोन लट्से नून के वग शन वाइट क्यों अपेर करता है राइट इट इस अपेरिंग वाइट तो देखो कैसा रहता है कि लाइट इस लीश्ट स्काटर आसा बोल रहा है नहीं ता पॉसिब क्योंकि क आप अगर ऐसे खड़े हो और अगर दोपैर की कंडिशन है यह मान लो उपर का अट्मॉस्फेर है उपर सन है सपोस यह रहा सन सपोस तो इशु क्या है कि दिस्टन्स की जो उसको ट्रावल करना पड़ता है इन दिस केस इस वेरी लेट से मिनिमॉम कैसे देखो यहां तक आ सपोस उसका जादा कुछ लेट से यह प्रॉबम होता ही नहीं है नव इन दिस केस सपोस हमको खाल इतना जानने की लिक वट विल है तो स्काय कैसा दिखता है सपोस विल अपियर एकदम से थोड़ा बहुत नून की अगर अब लोग बात कर रहें तो दे कंडिशन रूब भी कि लेट से पूरा स्कैटरिंग वहाँ पे होई नहीं रहा है जादा बिकास ज्यादा एंट्मॉसफेर में यह नहीं हो रहा है क्या बोल सकते हैं वहाँ पे इस्टंस ज्यादा नहीं है तो पूरा ब्लू देखेगा और बाकी के फिर ऑप्शन पूरे चले जाएंगे तो यह Which of the following phenomenon of light are involved in the formation of rainbow? Rainbow की formation में से कौन सा चीज रिस्पॉंसिबल है? तो reflection, refraction, dispersion, refraction, dispersion, total internal reflection, refraction, dispersion, internal reflection, dispersion, scattering, total internal reflection. चलिए आपका एक मिनट शुरू हो चुका है, जल्दी से आंसर कीज़ें for this question. आपके पास एक मिनट है, एक मिनट के अंदर आंसर करना है? आपके पास आंसर करना हम अंसर की नहीं, गवाल वाए जल मिनट थे हो। है, पास आंसर कके आंसर करना है? दोंदी त TP नहीं से पास जुरू हो अंसर की इए हो औका उतádके उन्छह़। थोड़ा सोथ समझ के अंसर बताना है ठीक है आपका समय खतम हो चुक है लेट सी आंसर फ़र इस क्वेस्टिन देखो क्या बोल रहे हैं वह इस क्वेस्टिन में च्वेस्ट बनाने में की लिए इसमें से कौंव सा चीज का इस्तमाल होता है रेफ्रीक्शन गडƁल तो देखो रेफ्राक्शन देख लेते हैं इसमें इंडिश्राइक्शन हम ओर सेक्न तो एंडिकेड फिते हम संदिर्री शेटौत सब्लगेगा हां internal reflection लगेगा लेकिन सिर्फ internal not total internal reflection तो that means c c option would be good for this right तो इससे आपका rainbow तैर हो जाएगा चलिए next question twinkling of stars is due to the atmospheric what ठीक है twinkling क्यों होती है तो twinkling बताने आपको twinkling क्यों होती है ठीक है आपका एक मिंट शुरू हो रहा है अब answer कीज़े कि twinkling क्यों होती है कि आपको खाले इतना बताना है कि twinkling होती क्यों है आपका एक मिंट अलड़ी शुरू हो चुका है आपके पास options है उसमें सही बताना है ऐसा भी नहीं है कि कुछ difficulties में से बताना है all you have to do is give me the answer from these options itself जल्दी से अंसर कीज़ें आप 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 आपका समय खतम हो चुका है जल्दी से अंसर कर लेते हैं इसका तो पॉस्चिन इस ट्विंक्लिंग ऑफ स्टार्स क्यों होता है तो ट्विंक्लिंग ऑफ स्टार्स के लिए वट इस रिस्पॉंसिबल इस डिस्परिशन ऑफ लाइट बाट बाट नहीं यह तो पहला उप्शन तो पक्का नहीं होगा पानी के ट्रॉपलेट इस टो बिल्कुल नहीं होता है रिफ्लाग रिफ्राक्शन ऑफ लाइट बेरेंट लेट इस अंट पर में काफी लेयर होता है तो हर एक लेयर अलग-लग टाप से रिफ्राक्शन करता विकज अब दाट आपको ट्विंक्लिंग एफेक्ट मिलता है स्केटरिंग का कोई समझ नहीं इंटर्नल इफ्लेक्शन का भी नहीं सो आंसर उट भी बी इन दिस केस एट बी रहेगा चलिए आगे बढ़ता है विद बढ़ता है विद्धाट सेट नेक्स्ट क्वेस्ट आपका एक मिट शुरू होता है अब जल्दी से आंसर करना ठीक है मैं टाइम चेट कर देता हूं आप आंसर बता देना हूं तो डू लेट नो दी आंसर आस क्विकली अस पॉसिबल कि आपके आपका एक मिट खतम हो रहा है जल्दी से आंसर कीज़ें लगें जल्दी so your time is up let us see the answer for this question the clear sky appears blue because we blue kg the blue light gets absorbed in the atmosphere ultraviolet radiation are absorbed in that atmosphere wallet and blue lights gets scattered more than the lights of all other colours with atmosphere light of all the colors is scattered more than the wall it and the blue color lights of the atmosphere okay clear sky blue क्यों दिखता है right तो बहुती easy है blue light gets absorbed in the atmosphere absorb होती तो दिखता है नहीं ultraviolet radiation are absorbed in the atmosphere ये भी गलत है violet and blue light gets scattered more than the lights of all other colors by the atmosphere ये सही है light of all other colors is scattered more than the violet and the blue colored lights of the atmosphere तो answer क्या रहेगा see should be the correct answer चली next question which of the following statements is correct regarding the propagation of light of different colors of white light in air तो आपका समय शुरू हो रहा है अब आपके पास एक मिनिट है एक मिनिट के अंदर आंसर कर देना है चली जल्दी से आंसर कीजिए फर दिस आपके पास सिर्फ एक मिनिट है एक मिनिट के अंदर आंसर कर देना है उल्दी से आंसर कीजिए टॉपका समय कातम हो चुक है लिट उस्कुस्ट्बस दी कर दूपुस्ट्रेट्ट्रेट्म्सक्राइए वुष देस्ट्रइल आपर फ्रॉल्ग टिटम्सक्राइए पत्रा गर्रगर्द समय कहते है इं एर के अंदर का तो it's quite simple right हमको खाली बताना है कि air के अंदर का which of the following statements is correct red light moves fastest ठीक है आपको ये पूच रहा है regarding the propagation of light of different colors of white light in air air के अंदर का red light moves the fastest ये बराबर है red light fast move करती है लेकिन air का पूच रहा है air में सबकी speed same होती है blue light moves fastest than green light ये भी गलत है as I told you every color will have the same speed all the colors of the white light move with the same speed हाँ साही है air के अंदर सबका speed same होता yellow light moves with the mean speed as that of the red and the violet light mean का क्या संबन्द है average थोड़ी होगा so answer is C चलिए आपका next question आपके screen के सामने है एक minute है आपके पास आपको एक minute के अंदर answer करना इस question का fine चलिए answer कीजिया हम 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 मुत지 का Гटे आपके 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 आ आपके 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 क्वका आपका समय शुरू हो चुका है जल्दी से असर कीजा आपका समय शुका है लेट शीदा आंसर फॉट इसके तो को सब्सक्राइब लेता है इसके वैसे यह वह उसको यूस करते हैं इस टाइप में तो इस वेरी सिंपल वन सबसे कम स्केटरिंग होती है इसलिए तो उसको यूस करते हैं बिल्डिंग के उपर देंजर सिगनल इस लेट से अपसर्ब दा मुस्ट वागरा इसको स्केटर नहीं कर पाता है इसको स्केटर नहीं कर पाता है है दाट से रीजन चलिए आपका एक मेंट चुरू हो रहा है इसका अंसर कीजिए ट्राइग कीजिए नहीं आता है तो आप इसलिए विल एक्स्प्लेन लेकिन तब तक पहले ट्राइग कर लो आपका समय और डी शुरू चुका है जल्दी संसर कीजिए आपका समय खत्म हो चुका है चलिए आंसर कर लेते इस question का तो question actually बहुत simple था all we have to do was let's say थोड़ा सब बताना था कि भही logic क्या है इसके पीछे which of the following phenomenon contributes significantly to the reddish appearance of the sun तो reddish appearance of sun के लिए कौन responsible है देखो वो तो generally कपकी condition होती है sunrise and sunset की correct यहां पर suppose एक layer होता है आपका atmosphere का तो during such situation यहां पर suppose आपका सूरज के आयना red दिखता है correct तो यह पूरा आ जाता है in this case ऐसा and distance काफी cover करना पड़ता है in this case sunset also यह तो sunrise की बात है sunset के वक्त भी same condition होती है मतलब लाइक जादा ही distance को travel करना पड़ता है now because of that जो सो आपो जो sunrise sunset पे color दिखते हो इसकी वज़े से dispersion of light की वैसे नहीं होता साथ color में divide नहीं होता हो scattering of light scattering of light so let's say is the basic reason for this total internal reflection विल्कुल नहीं reflection of light from earth यह भी नहीं सो answer is scattering के वैसे होता है ठीक है ठीक है ठीक है चलिए next question आपका एक मिट शुरू हो रहा है अब question पढ़ देता हूं मैं आपके लिए so it is the bluish color of the water in deep sea is due to तो वो जो डीप सी में blue color रहता हो किसकी वज़े से रहता है ठीक है all your two answer is why it is blue in color चलिए तो शुरू कर लेता है आपके एक मिट शुरू हो चुका है जल्दी से answer कीज़ें okay so please answer properly okay so it समझ के बताना no mistakes जल्दी से answer कीज़ें okay आपका समय खतम हो चुक है let us see the answer for this question काफी interesting question था let's say in terms of our topic it's really interesting तो उसका answer हम लोग देख लेते हैं कि why so ऐसा answer क्यों है so let's talk about that now with that point said let us talk about हमारा next वाला जो चीज है वो and that is going to be this question the bluish color of water in deep sea is due to bluish color क्यों रहता है आपको मैं ठीक से बता दू water is colorless होता है पानी का color कैसे रहता है totally colorless वो अपेर इसले करता है because जो भी object उसके ओपर reflect कर रहा है उसकी वज़े से so the answer would be B reflection of sky in water उसकी वज़े से दिखता है बाके कुछ ने राइट चलिए so this was the answer for this particular question next question देख लेता है पढ़ देता हूं पहले when light ray enters the eye most of the refraction occurs at the refraction सबसे ज़्यादा किदर होता है जब light आखों के अंदर गुस्ती है तो सबसे ज़्यादा refraction कहा होती है तो crystalline lens, outer surface of the cornea, iris, pupil चलिए आपके पास एक मिनिट है एक मिनिट के अंदर आंसर करना है आपको अगर नहीं आता है तो then I will be helping out obviously लेकिन तब तक पहले try करना आप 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 से आप कि आपके आपका समय खतम हो चुका है चली आंसर देख लेता है वन लाइट रेंटर इंटर करती है तो रिफ्रेक्शन कहां होती है क्रिस्टलाइन लेंस पर बिल्कुल नहीं आउटर सर्फेस ऑफ दे कॉर्णिया पर ही एक्शली रिफ्रेक्शन होती है स्टार्टिंग में सबसे आइरिस तो अंदर है प्यूपिल भी अंदर है आखो के आंसर इस आउटर सर्फेस ऑफ दे कॉर्णिया इस रिस्पॉंसिबल फॉर दिस थैंग चलिए दर नेक्स्ट देख लेता है अनेकडेमी के प्लस और आइकॉनिक सबस्क्रिप्शन के बारे में थोड़ा सा इंफिर्मेशन मैं तुमको दे देता हूँ देखो बेसिक प्लान ये जो है हमारा वो प्लस कोर्स है जिसको हम लोग बोलता है तो इसके अंदर आपको इंडिया के बेस एजुकेटर पढ़ाएंगे इंटराक्टिव लाइफ क्लासेस होंगे इसके अंदर लाइफ टेस्स सीरीज और क्विजस भी होंगे स्ट्रक्चरड कोर्सेस और पीडियस मिलेंगे आपको लाइफ टेस्स में को ऐसा है आपके परफॉर्मस चेकिंग में आपको मदद होगी इंटराक्टिव लाइफ क्लासेस मतलब हमारे पास आडियो फीचर भी है इसके अंदर आप टीचर के साथ इंटराट कर सकते डिरेक्ली रेज़ा हैंड फीचर बोलते हैं हम लोग उसको इसका मतलब यह है कि आप स्टूडेंट डिरेक्ली टीचर से बात कर सकता है तो that is another feature की जो हमने दिया है तो plus बहुत ही interactive live classes होती है ऐसे monotonous classes नहीं होती है Iconic courses अब Iconic courses क्या है Iconic plus का advanced version है So it is your, you can take your CBAC preparation to the next level with personal mentor तो आपको इसके अंदर एक mentor आजहन किया जाता है This is something new Plus के सभी feature आपको मिलेंगे लेकिन इसके कुछ खुद के extra features है जैसे कि आपको एक personal mentor आजहन किया जाता है light out solution होता है मतलब live lecture में अप एक live sessions कुछ होंगे उसके अंदर आप directly doubt पूछ सकता है आपको उसका answer मिल जाएगा उसके बाद parent connect program parent connect program में आपके parent आपके mentor के साथ बात कर सकते है अगर उनको support लेट से कुछ problem solve करनी है आपके regarding कुछ performance पूछनी है या फिर कुछ और improvement करवाना है तो they can talk with the mentor and second thing is last study planner आपको इसमें study planner भी दिया जाता है तो इतने सारे features है iconic के So उनके जो rates हैं वो एक बार rates देख लो CBAC देखोगा rates कैसे हैं यहाँ पर चार हिस्तों में divided हैं यह 9th के लिए है और यह 10th के लिए यह जो rates हैं वो plus के हैं यह जो rates हैं वो iconic के हैं plus iconic तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अलग-अलग rates हैं तो अगर आप 10th standard में हैं तो आपका rate होगा एक साल के अगर आप बात कर रहे हो 15,000 या फिर सब्सक्राइब से 28,000 फर iconic courses यह plus का rate है यह iconic का rate है next thing is 12 months for this thing आपके 9th standard के लिए तो 15,000 rate होगा 28,000 for iconic subscription इन दोनों के उपर 10% discount मिल सकता है कैसे लेना है कैसे अवेल करना है आपको क्या करना है देखो इधर payment का button आएगा उसके बाजू में code का button आएगा यहाँ पर वो code को tap करना और वहाँ पर code क्या लिखना है AS live 10 AS live 10 लिख देना है और जैसे आप OK कर दोगे तो आपके ऊपर के जो prices है वो 10% से कम हो जाएंगी ठीक है immediately कम हो जाती है यह पहला step आप पहले code लिखो that is AS live 10 अजिंके सरोण के LIV10 no spaces है आप कुछ space नहीं दे रहा है continuation में लिखना है उसके बाद आप plan select कर लो मान लो यह ले लिया अपने फिर third वाला मतलब बटन को दबा दो बस that's it तो पहले code लिखना है AS live 10 10% discount मिल जाएगा immediately prices कम हो जाएंगी आपकी दूसरा plan select कर लो अपना और फिर आप payment के बटन को tap कर लो बस हो गया payment हो जाएगा आपका इतना ही करना है जदा hard नहीं है तो please do apply for the plus or iconic depending on आपका कैसा आपको कौन सी feature अच्छे लग रहे है which what do you want मैंने तो सब कुछ आपको बता दिया है की plus के features क्या है iconic क्या है तो depending on your requirement आप दोनों में से एक select करवा सकते हैं either you can go for plus which is a basic plan to get you started and iconic subscription which can help you to take your CBC preparation to the next level with personal mentor right तो दोनों में से select करके जल्दी से apply कर दो आपके पढ़ाई में काफी मदद होगी ये नए दो offers सुन लो offers है let's say offered for both iconic and plus subscribers offer valid only till 16th July and exciting mega offers for CBC classes 6 to 12 तक offers कुछ इस तरह है कि अगर आप 12, 15, 18 months का subscription लगाते हो तो आपको free subscription मिल जाएगा CBAC का 2 मेने का 24, 36, 48 months के लिए 4, 4 मेने का and 60, 72, 84 months के लिए 6 मेने का 6 मेने का CBAC का subscription free मिल जाएगा आपको creative corner अगर आप 12, 15, 18 के बाद करते हो तो 2 मेने का free 24, 36, 48 तो 4 मेने का free and 60, 72 and 84 months का अगर आप subscription लगाते हो तो आपको 6 मेने का creative corner subscription free में मिल जाएगा तो flat 10% discount on purchasing plus subscription for all duration 10% का discount सभी के उपर available है उसके लिए आपको खाली use करना है the code ASLIFETAN Unacademy की तरफ से बहुत सारी scholarship exam लिये जाते हैं उसमें का one of the most important exams जो हमारी तरफ से लिया जाता है वो है combat exam तो Unacademy's combat exam scholarship test है ये एक प्रकार की आपके let's say आपका knowledge talent को suppose admire करनी के लिए हमारी तरफ से एक छोटी से कोशिश है हम लोग इसके अंदर scholarships देते हैं scholarships that would be let's say एक पूल है एक करोड का अलमूथ उसमें से हम लोग scholarship देते हैं this is for 9th and 10th both 9th and 10th दोनों के लिए है आपको खले इतना करना है कि 18th July को suppose आने वाले 18th July को सुबे 11 बजे ये exam होगी इसमें question कितने आएंगे 30 question होंगे सब भी multiple choice question होंगे मतलब आपको descriptive कुछ लिखना नहीं है सिर्फ option को choose कर देना है और कितना time रहेगा आपके पास solve करने के लिए 45 minutes से देखो 30 question है मतलब almost 1 minute से जादा ही आपको समय मिल रहा है to solve one question and उपर से ये free life test है android mobile के उपर and test in Hindi and English ये दोनों में conduct की जाती है Hindi also English also तो it matter नहीं करता है कि आप suppose Hindi medium को बिलाउं करते हैं फिर English medium को आप फिर भी ये test दे सकते हैं और scholarships worth रुपीज कितना एक करोड तो date याद रखे this is for 9th and 10th both and ये exam होगी 18 तुझे ले सुबह 11 बजे scholarship test जरूर दे ठीक है combat ताकि आपको बढ़िया बढ़िया price मेले scholarship मेले हमारी तरफ से all you have to do is give this exam ठीक है 30 questions 45 minutes MCQ test and इसके features क्या है देखो 2 crore worth of scholarships instead of 1 crore 5000 learners get chance to win scholarships instead of 1500 learners 7 days validity of scholarship codes instead of 14 days तो 14 days की जगे पर 7 दिन का validity होगा तो इतने सारे features है combat के जरूर दे दो आने वाले Sunday के exam को तो enroll अभी कर लो ठीक है आज ही कर लो अभी कर लो ये वीडियो देखने के बाद so that आपका ये exam आप दे पाओ देखे आपको अगर 10% discount चाहिए कोई भी plus या फिर iconic courses पर आपको खाली इस code का इस्तमाल करना है जब भी आप payment करें all you have to do is use this code that is ASLIVE10 अजिंके सरुण के LIVE10 आप ये code का इस्तमाल कर सकते हैं payment करते वक्त और भली आप कोई भी course को apply कर रहे हो मतलब 6-10, 11-12 सब भी जितने भी courses and academy की तरफ से सब के उपर आपको 10% discount मिल जाएगा with the use of this code तो ये code का इस्तमाल करें ASLIVE10 और 10% discount ले आपके कोई भी course के उपर ठीक है ASLIVE10 unacademy के application को आज ही download करें आप Google Play से भी download कर सकते हैं या फिर आपका अगर पास आपके पास iPhone है तो आप App Store पे सी भी unacademy के application को download कर सकते हैं All you have to do is go to Google Play if you are using Android if you are using Apple let's say iOS आप mobile यूज़ कर रहे है Apple का तो आप App Store पे जाके you can download अब इसके उपर अगर let's say if you want to see some features आप test करना चाहते देखना चाहते कि किस प्रकार के courses है क्या है तो वो जब आप let's say installation करोगे तो हो सकता है कि आपको code पूछे so that you can access some features so that you can see for yourself कि कितना अच्छा application है आपको कितना मदद कर सकता है पढ़ाई में तो आप एक काम कर सकते हो वहाँ पे you can use this code ASLive10 to unlock the features application को install करें अगर आपको code पूछता है तो आपको code वहाँ पेंटर करना है ASLive10 अजिंके सोड़ों के L-I-V-E-1-0 ठीक है so CBSC's latest guidelines are live on an academy हम जो एक नए guidelines जो आए हैं CBS के तो CBSC के जो भी guidelines है new मतलब जैसे उन्होंने बोला है कि दो exams लेना है term 1, term 2 के नाम से तो हम लोगों ने उसके लिए काफी तयारी करके रखी है so new batches are starting from 19 July for CBSC class 9th and 10th batches dedicated to term 1 सिर्फ term 1 का से लबस हम लोग इसमें complete करेंगे completely aligned with the new CBSC guidelines जो भी CBSC ने guidelines दिये उसके तहत ही ये batches बनाई गई है all subjects included सब भी subject include किये गए है and Hindi and English mode of delivery तो आपको English में भी batches है Hindi में भी batches है जो भी आपको अच्छा लगता है उसमें से आप उन batches को attend कर सकते है term 1 examination approaching in 3 months सिर्फ 3 महने में आ रही है और कोई भी platform इतने जल्दी suppose आपको update नहीं देगा Unacademy ये जो platform है आपको जल्दी से इसका फाइदा हो सके आपके पढ़ाई के अंदर ये कुछ नई batches launch हुई है उसके बारे में थोड़ा information देदू Class 10th के लिए जो batches launch हुई है वो है Target 22 batch 5th July से और ये कब तक खतमों का course 30th November तक और इसमें सिकंदर सर SST पढ़ा रहे है कुनाल किशोर सर Maths पढ़ा रहे है शुबम जहा साइंस पढ़ा रहे है मालिया रस्तोगी जैसे माम English पढ़ा रही है अनूशा माम Hindi पढ़ा रही है और Class 9th के लिए जो batch है वो ही Target 22 batch नाम से हैं में लेकिन Class 9th के लिए उसके अंदर हार्दिक सर SST पढ़ा रहे है Maths संतोश सर पढ़ा रहे है Science सपना माडम पढ़ा रहे है English प्रेक्षा माडम पढ़ा रहे है और Hindi भावना माडम पढ़ा रहे है तो ये dates से याद रखू 5th जुले and 30th नवेंबर उसके बाद कुछ और दो batches है Target 22 batch जो 5th जुले से शुरू हुई है 30th नवेंबर तक चले गी है इसके अंदर Maths गुजेती माडम पढ़ा रहे है Science भावना माडम पढ़ा रहे है SST हार्दिक सर पढ़ा रहे है English पुनीता माडम पढ़ा रहे है और जो ये है Hindi core से वो अनुशा माडम पढ़ा रहे है उसके बाद 9th का जो batch है उसके अंदर Target 22 batch SST सिकंदर सर पढ़ा रहे है Maths ब्रिजेशर पढ़ा रहे है Science अक्षे सर पढ़ा रहे है English प्रेक्षा माडम पढ़ा रहे है और Hindi भावना माडम पढ़ा रहे है ये batches में ज़रूर enroll करें और हर Monday एक नई batch launch हो जाती है तो ज़रूर enroll करें ताकि आपका जो preparation है 9th और 10th का वो बहुत ही proper तरीके से हो सके तो ये new batches है और हर Monday हम लोग एक नई batch launch कर देते हैं तो आपके preparation में काफी मदद हो जाती है